जय भैरव बाबा की। मेरे प्रिय दर्शकों, प्रत्येक व्यक्ति किसी न किसी परेशानी से जूझ रहा होता है। किसी को पैसे की तंगी रहती है और किसी को पारिवारिक जीवन कष्टप्रद रहता है। कोर्ट कचहरी के मामलों में काफ़ी लोग उलझे रहते हैं। ज्योतिष में देखें तो व्यक्ति के जीवन में आने वाले सुख दुख उसके कर्म और जन्म कुंडली में मौजूद ग्रहों के अनुसार आते जाते रहते हैं। इसलिए आप अपनी कुंडली दिखाकर अपनी कुंडली के अनुसार उपाय भी कर सकते हैं। यदि आप कुंडली में कोई ग्रह कमजोर है आपकी कुंडली में और बुरा प्रभाव दे रहे हैं तो आज मैं आपको उपाय बताने जा रहा हूँ। ये उपाय आप जरूर कीजिए। सूर्य ग्रह की वजह से अगर आपको परेशानी आ रही है तो आप यह उपाय जरूर करें। कुंडली में सूर्य कमजोर हो, बुरे प्रभाव दे रहा हो तो आप रोजाना सुबह कुछ मिनटों के लिए धूप में अवश्य बैठे। सूर्य उदय से पहले उठने की आप जरूर कोशिश करें। तांबे के बर्तन में आप पानी पिए। लकड़ी के फर्नीचर का इस्तेमाल आप जरूर करें। सूर्य को जल दे और सूर्य का मंत्र का जाप भी आप जरूर करें। अब सुनिए दूसरा, अगर जिनकी कुंडली में चंद्र ग्रह कमजोर हो तो चंद्र ग्रह कमजोर है और उसको मजबूत बनाने के लिए आप क्या उपाय करें। जिनका चंद्रमा कमजोर है उन्हें सलाह दी जाती है सूर्यास्त के बाद कोई ठंडी चीज इन लोगों को बिल्कुल नहीं खानी चाहिए। हमेशा ताजे फल इन लोगों को खाने चाहिए। पानी की बर्बादी और उसका अपमान इनको बिल्कुल न करना चाहिए। यहाँ तक कि आप किसी नदी तालाब में जाए तो सबसे पहले आप क्या करें, प्रणाम करें और फिर आप जल में हाथ दें। ये आपको जरूर करना चाहिए। तीसरा है, मंगल ग्रह अगर कमजोर है तो आप हमेशा जमीन पर सोए। सप्ताह में कम से कम एक दिन नमक का सेवन बिल्कुल आप न करें। नमक की जगह गुड़ का इस्तेमाल भी आप कर सकते हैं। इससे मंगल जल्दी प्रसन्न होते हैं। हनुमान जी का नियमित आप पाठ करें। अगर ऐसा करते हैं तो मंगल ग्रह अगर आपकी कुंडली में कमजोर है तो वह आपको शुभ फल देने लग जाएगा। अब हम बात करेंगे बुध ग्रह को मजबूत करने के लिए। स्वास्थ्य के लिए अपने खाने की चीज़ों का हरी सब्जियों में ज़्यादा इस्तेमाल करें आप। बुध को मजबूत करने के लिए रोज हल्का मधुर संगीत सुनने की आदत आप जरूर डालें। गाय को हरा चारा डालें, कबूतरों को हरी मूंग की दाल भिगोकर खिलाएं और किन्नरों की जो किन्नर है उनको दान आप जरूर करें, वो भी बुधवार को। अब बात करेंगे हम गुरु ग्रह के बारे में। अगर आपकी कुंडली में गुरु ग्रह कमजोर है, अगर वो अशुभ फल दे रहा है तो आप क्या करें। अगर आप बृहस्पति को प्रसन्न करना चाहते हैं तो मांसाहार बिल्कुल न करें। अपने भोजन में हल्दी जरूर शामिल करें। भगवान विष्णु की पूजा करें। मस्तक पर आप तिलक लगाना शुरू कर दें, वो भी पीले रंग का। गुरु ग्रह जल्दी इससे मजबूत होते हैं। अगर आप शुक्र ग्रह को मजबूत करना चाहते हैं तो आप क्या करें, सबसे पहले तो आप स्त्रियों का सम्मान करें।
साफ सुथरे कपड़े पहने, परफ्यूम का इस्तेमाल करें, लाल लंबे बाल बिल्कुल आप न रखें, श्री सुक्तम का आप पाठ करें और अपनी पत्नी का भी आप जरूर सम्मान करें। ऐसा करने से शुक्र ग्रह अगर आपकी कुंडली में अशुभ है, अशुभ फल दे रहा है, तो यह आपको शुभ फल देने लग जाएगा। अब बात करेंगे हम शनि ग्रह अगर आपकी कुंडली में कमजोर है, पीड़ित है और पाप ग्रहों के साथ बैठा है, तो यह उपाय आप जरूर करें जो मैं आपको बताने वाला हूँ। हर शनिवार को पीपल में आप जल दें, हनुमान चालीसा का पाठ करें हर शनिवार को, गरीबों को कुछ न कुछ दान जरूर करें, वो भी शनिवार को। हर शनिवार और शनि मंदिर में आप जरूर जाएं। लेबर, चौकीदार या रिक्शा वाले का कभी भी आप अपमान बिल्कुल ना करें, भूल कर भी ना करें। ऐसा करने से शनि ग्रह जो है आपकी कुंडली में और भी ज़्यादा खराब हो जाता है। अगर आपकी कुंडली में राहु केतु कमजोर है, पीड़ित है और अशुभ फल दे रहे हैं, तो आप क्या करें, गरीब लोगों की इलाज में मदद जरूर करें, उन्हें दवाइयाँ दान दें। राहु केतु इससे मजबूत होता है। स्नान सूर्योदय से पहले जरूर करें अगर आपकी कुंडली में राहु केतु कमजोर है। नहाने के बाद तुलसी को जल अर्पित जरूर करें, उसकी पूजा करें। रोजाना मंदिर आप जाएं, चींटियों को आटा डालें, घर का बना हुआ खाना ही आप खाएं, बाहर का बिल्कुल ना खाएं। आप इन उपाय को करके अपने घरों को बैलेंस और मजबूत कर सकते हैं। तो प्रिय दर्शकों, अगली वीडियो में कुछ विशेष लेकर आने वाला हूं, इसलिए आज जो मैंने आपको उपाय बताए हैं आपके घरों के अनुसार, इन उपाय को आप जरूर करें। अगर हमारे इस चैनल को आप सब्सक्राइब करते हैं तो आने वाली वीडियो भी आपको जल्दी मिल जाएगी, इसलिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो प्रिय दर्शकों, आज के लिए बस इतना ही। जय भैरव बाबा की।